आज है 1 मई 2023, दिन सोमवार। Welcome back to clean news UP. चलिए देखते हैं uttar pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। यूपी पत्रकार पेंशन योजना, 60 वर्ष से अधिक उम्र के पत्रकारों को मिलेगी पेंशन। uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने अपने राज्य के पत्रकारों को पेंशन देने के लिए एक योजना को शुरू करने का निर्णय लिया। इस योजना का नाम यूपी पत्रकार पेंशन योजना है। इस योजना के माध्यम से प्रदेश के 60 साल या इससे अधिक आयु के पत्रकारों को पेंशन दी जाएगी, जिससे वृद्ध पत्रकार पेंशन प्राप्त करके अच्छे से अपनी वृद्धावस्था को बिता सकें। uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने अपने राज्य में यूपी पत्रकार पेंशन योजना को शुरू करने का निर्णय लिया। PCS के interview में फेल हुए तो निजी संस्थानों में मिलेगा नौकरी का मौका, आयोग तैयार कर रहा डेटा। कड़ी मेहनत और लगन से बार बार PCS के interview तक पहुंचने वाले जो अभ्यर्थी आखिरी पड़ाव में असफल हो रहे हैं, उनके भविष्य को संवारने का काम अब uttar pradesh लोक सेवा आयोग करेगा। आयोग का प्रयास होगा कि ऐसे अभ्यर्थियों को निजी संस्थानों में रोजगार के अवसर मिले। आयोग की ये पहल अभ्यर्थियों को काफी राहत प्रदान करने वाली है। CM Yogi का दावा, यूपी में अब कानून का राज, सुरक्षा की गारंटी। uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने विपक्षी दलों पर जमकर निशाना साधा और अपने कार्यकाल में राज्य में कानून का राज और सुरक्षा की गारंटी होने का दावा किया। निकाय चुनाव के लिए बीजेपी के उम्मीदवारों के पक्ष में प्रचार कर रहे CM Yogi ने Gorakhpur में व्यापारियों के सम्मेलन को संबोधित किया। वहीं महाराजगंज, कुशीनगर और देवरिया जिलों में चुनावी सभाओं को संबोधित किया। Talcandra में बनेगी अत्याधुनिक police training school, 27 एकड़ में होगा निर्माण। Gorakhpur जिले में खोराबार ब्लॉक के Talcandra में जिले का अत्याधुनिक police training school बनाया जा रहा है। 27 एकड़ में बनने वाले training school में आवासीय और अनावासीय भवनों का निर्माण कराया जाएगा। इसके निर्माण पर दो सौ चौबीस दशमलव छह छह करोड़ की लागत आएगी। लोक निर्माण विभाग ने डीपीआर बनाकर भेज दिया है। लखनऊ स्थित मुख्यालय पर डीपीआर का परीक्षण किया जा रहा है। परीक्षण के बाद उसे शासन को भेजा जाएगा। वहां से मोहर लगने के बाद टेंडर की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। Gorakhpur के Ramgarhtal किनारे बनेगी टू लेन की सड़क, होगा सुंदरीकरण। Gorakhpur Ramgarhtal की सुंदरता बढ़ाने और पर्यटकों को जल्द से जल्द ज्यादा से ज्यादा सुविधा मुहैया कराने के लिए ताल के चारों तरफ टू लेन की रिंग रोड बनाई जाएगी। पहले फोर लेन सड़क बनाने की तैयारी थी, मगर फिलहाल के लिए टू लेन बनाने के निर्णय पर मुहर लगी। परियोजना में हुए बदलाव से आरकेबीके से लेकर सहारा स्टेट तक के ज्यादातर निर्माण प्रभावित नहीं होने की उम्मीद है। कुछ एक प्रभावित भी होंगे तो सिर्फ आंशिक तौर पर। नोएडा में लगेंगे तीन दशमलव पांच शून्य लाख स्मार्ट मीटर। अब मोबाइल की तरह रिचार्ज करने पर मिलेगी बिजली, वरना कट जाएगा कनेक्शन। बदलते दौर में एक ओर जहां फोन से लेकर कंप्यूटर और टीवी स्मार्ट हो गए, वहीं अब बिजली के इस्तेमाल का ब्यौरा रखने वाले मीटर को भी स्मार्ट बनाया जा रहा है, जिससे बिजली की चोरी और गलत बिल की समस्या को रोका जा सके। इसी के तहत अब दिल्ली से सटे नोएडा में बिजली उपभोक्ताओं के मई से स्मार्ट प्रीपेड और पोस्ट पेड मीटर लगने शुरू होंगे। इसके लिए पश्चिमांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड ने कंपनी का चयन करके टेंडर भी जारी कर दिया है। पहले चरण में उपभोक्ताओं के मीटर लगाए जाएंगे।
नोएडा में नया हाईटेक जिला अस्पताल शुरू, डीएम मनीष वर्मा ने कहा, तकनीकी मशीनों से मिलेगी बेहतर सुविधा। गौतम बुद्ध नगर के लाखों निवासियों के लिए बड़ी खबर है, अत्याधुनिक सुविधाओं के साथ नया जिला अस्पताल सेक्टर उनतालीस में शिफ्टिंग के बाद ओपीडी शुरू हो गई। डीएम मनीष कुमार वर्मा ने निरीक्षण कर व्यवस्था का जायजा लिया। इससे पहले जिला अस्पताल चाइल्ड पीजीआई के सेक्टर तीस स्थित बिल्डिंग में संचालित होता था। कई महीनों को अस्पताल में सेक्टर उनतालीस स्थित नई बिल्डिंग में शिफ्टिंग का काम हो रहा था। ग्रेटर नोएडा एक्सप्रेसवे पर जारी है अंडरपास का काम। ग्रेटर नोएडा में अंडरपास के काम के लिए एक्सप्रेसवे की मुख्य सड़क के 300 से 400 मीटर हिस्से को बंद कर दिया गया। इससे नोएडा ग्रेटर के एक्सप्रेसवे पर सेक्टर 126 के सामने बुधवार से एक महीने तक वाहनों के आवागमन के रास्ते में बदलाव किया गया। ग्रेटर नोएडा से नोएडा की ओर आते समय लोगों को इस हिस्से में सर्विस रोड से होकर जाना होगा। वाहन चालक दो अन्य रास्तों से भी आवागमन कर जाम से बच सकते हैं। आउटसोर्स कर्मचारियों को भी दे न्यूनतम वेतनमान, अपनी ज़िम्मेदारी से मुँह नहीं मोड़ सकती सरकार। इलाहाबाद हाईकोर्ट के लखनऊ पीठ ने एक अहम फैसले में कहा कि सेवा प्रदाता एजेंसी के ज़रिए रखे गए दैनिक वेतन भोगी कर्मी को न्यूनतम वेतनमान देने की कानूनी बाध्यता की ज़िम्मेदारी से राज्य सरकार मुँह नहीं मोड़ सकती। कर्मियों के हित में इस अहम नजीर के साथ कोर्ट ने बागवानी व खाद्य प्रसंस्करण विभाग को आदेश दिया कि दैनिक वेतन भोगी कर्मी प्रेमचंद को उनके समान कार्यरत अन्य कर्मियों की तरह न्यूनतम वेतनमान प्रदान करें। अखिलेश का भाजपा पर तंज, बोले Gorakhpur में देखा गोरख धंधा, पाँच हज़ार करोड़ में बन रही नब्बे किलोमीटर सड़क। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व सीएम akhilesh yadav ने कहा कि Gorakhpur में गोरख धंधा देखा, सपा की सरकार में समाजवादी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की जो योजना थी, आज उसी का नाम बदलकर लिंक एक्सप्रेसवे कर दिया गया, जो आजमगढ़ संत कबीर नगर होकर Gorakhpur को जोड़ेगी। ये नब्बे किलोमीटर की सड़क है और पाँच हज़ार करोड़ में बन रही है। मायावती ने मुसलमानों को मेयर का टिकट देने पर किया ट्वीट, जनता से की अपील। बसपा सुप्रीमो मायावती ने रविवार को ट्वीट कर कहा कि यूपी निकाय चुनाव के अंतर्गत सत्रह नगर निगमों में मेयर पद के लिए हो रहे चुनाव में बसपा द्वारा मुस्लिम समाज को भी उचित भागीदारी देने को लेकर यहां राजनीति काफी गरमाई हुई है, क्योंकि उससे खासकर जातिवादी और सांप्रदायिक पार्टीज की नींद उड़ी हुई है। बसपा सर्वजन हिताय व सर्वजन सुखाय की नीति व सिद्धांतों पर चलने वाली अंबेडकरवादी पार्टी है और उसी आधार पर यूपी में चार बार अपनी सरकार चलाई। उन्होंने कहा कि बसपा में मुस्लिम व अन्य समाज को भी हमेशा उचित प्रतिनिधित्व दिया गया है। Gorakhpur से चलने वाली बारह ट्रेन रहेंगी कैंसिल। Gorakhpur से चलने वाली करीब दर्जन भर ट्रेन का संचालन प्रभावित रहेगा। रेलवे ने यहां से चलने वाली कई ट्रेन कैंसिल कर दी, जबकि कई ट्रेन रीशेड्यूल कर और नियंत्रित कर चलाई जाएँगी। इसके साथ ही कई ट्रेन रास्ते में रोककर चलाई जाएँगी। एनी रेलवे के सीपीआरओ पंकज कुमार सिंह ने बताया कि Gorakhpur के नखा जंगल स्टेशन का यार्ड रिमॉडलिंग हो रहा है। साथ ही Gorakhpur कैंट स्टेशन पर भी इंजीनियरिंग कार्य हो रहा है। इसके चलते ट्रेन का संचालन प्रभावित रहेगा।
सिरदर्द के साथ ही इन लक्षणों को नजरअंदाज न करें, हो सकता है ब्रेन ट्यूमर। सिर में एक हिस्से में बार बार दर्द हो रहा है, दर्द से सो नहीं पाते, खासतौर से सुबह नींद उचट जाए तो दिमाग में कैंसर के ट्यूमर का खतरा है। ऐसी स्थिति में इलाज में देरी होने पर मर्ज हाई रिस्क ग्रेड में पहुंच जाता है, जहां मरीज की जान बचाना मुश्किल है। न्यूरोलॉजिकल सोसाइटी ऑफ आगरा के सहयोग से world federation of neurosurgical society के शैक्षणिक सम्मेलन में विशेषज्ञों ने ये जानकारी दी। अब इस उम्र से पहले नहीं होगा स्कूल में एडमिशन, शासन ने जारी किया आदेश। गौतम बुद्ध नगर, गाजियाबाद, मेरठ समेत पूरे uttar pradesh वालों के लिए काम की खबर सामने आई। uttar pradesh शासन ने बच्चों के एडमिशन को लेकर एक बड़ा आदेश जारी किया। अब इस आदेश के मुताबिक स्कूल में एडमिशन होंगे। ये आदेश uttar pradesh के सभी सरकारी स्कूल्स और private institutes के लिए लागू होते हैं। uttar pradesh के अपर मुख्य सचिव बेसिक शिक्षा दीपक कुमार की तरफ से आदेश जारी करते हुए बताया गया कि पहली क्लास में एडमिशन कराने के लिए बच्चे की उम्र कम से कम छह वर्ष होना अनिवार्य है। पीएम मोदी पर खड़गे की टिप्पणी को लेकर CM Yogi का पलटवार। कर्नाटक में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने कई बड़े दिग्गजों को चुनावी प्रचार मैदान में उतार दिया है। आरोप प्रत्यारोप का दौर लगातार जारी है। बीजेपी के कई मंत्री और मुख्यमंत्री जनसभाएं कर रहे हैं। uttar pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी कर्नाटक में चुनाव प्रचार कर रहे हैं। यूपी के सीएम ने पिछले दिनों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे द्वारा की गई विवादित टिप्पणी की जमकर आलोचना की। इसे लेकर उन्होंने कांग्रेस पर निशाना साधा। योगी के गढ़ Gorakhpur में बरसे अखिलेश, बोले हर मोर्चे पर फेल है सरकार। अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले यूपी निकाय चुनाव 2023 में जीत हासिल करने के लिए भाजपा, सपा, बसपा, कांग्रेस सहित हर राजनीतिक दल अपनी पूरी ताकत लगा रहा है। ऐसे में रविवार को समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav Gorakhpur, संत कबीर नगर, देवरिया के एक दिवसीय दौरे पर पहुंचे। Gorakhpur में भोजपुरी फिल्म अभिनेत्री काजल निषाद के समर्थन में एक जनसभा को संबोधित किया। सपा अध्यक्ष ने बिजली, नाली, जल निकासी, साफ सफाई और मेट्रो का मुद्दा उठाते हुए सरकार को हर मोर्चे पर फेल बताया। uttar pradesh में अगले चार पांच दिनों तक होगी झमाझम बारिश, बिहार झारखंड में लू चलने के आसार। ग्लोबल वार्मिंग के चलते मौसम खासकर बारिश का पैटर्न लगातार बदल रहा है। कहां बारिश तो कहीं लू के आसार दिख रही हैं। मौसम विभाग के ताजा भविष्यवाणी में अगले चार पांच दिनों तक uttar pradesh के लोगों को गर्मी से राहत मिल सकती है या बारिश का पूर्वानुमान किया गया। ईरान इराक में शुरू होकर अफगानिस्तान से होते हुए पाकिस्तान तक पहुंच चुके पश्चिमी विक्षोभ को चक्रवाती हवा के दबाव का साथ मिलने के कारण uttar pradesh समेत देश के पश्चिमी हिस्सों के मौसम का मिजाज बदल गया। शेयर मार्केट में सूचीबद्ध Gorakhpur की पहली कंपनी है गैलेंट। स्टील सेक्टर के साथ इन क्षेत्रों में कंपनी की दस्तक। आयकर के छापे के कारण चर्चा में आया गैलेंट समूह शेयर मार्केट में सूचीबद्ध Gorakhpur की पहली कंपनी है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में इस समूह की दोनों कंपनीज Gorakhpur की गैलेंट इस्पात लिमिटेड और गुजरात के कच्छ की गैलेंट मेटल लिमिटेड सूचीबद्ध हैं। सूचीबद्ध होने के बाद कंपनी के शेयर्स में भी अच्छी खासी वृद्धि हुई। आयकर छापे का बहुत असर शेयर पर नजर नहीं आया।
आगरा में कदम कदम पर कब्जाई जा रही यमुना, सैटेलाइट में कैप्चर हुए अतिक्रमण। सिकंदरा रजवाहा और आगरा रजवाहा के बाद अब ताजनगरी में यमुना की जमीन को कब्जाने की होड़ मची है। रोनकता से लेकर छलेसर तक यमुना के आसपास के इलाकों में जमकर अवैध अतिक्रमण हो रहे हैं। बड़ी मात्रा में वन विभाग और सिंचाई विभाग की जमीनों पर कब्जे किए जा रहे हैं। वन को काटकर जमीन समतल हो रही है। यमुना में खेती तक शुरू हो गई। सैटेलाइट से खिंची तस्वीरें इसकी तस्दीक कर रही हैं। इसके बाद भी प्रशासनिक अधिकारी बेखबर हैं। दिल्ली से चलेगी एक और वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन, आगरा से जोड़ेगी कई शहर। रेलवे बोर्ड जल्द ही दिल्ली से खजुराहो के बीच एक और वंदे भारत ट्रेन दौड़ाने की तैयारी कर रहा है। मई माह में इस ट्रेन का ट्रायल किया जा सकता है। ट्रायल दिल्ली से आगरा के बीच रेलखंड पर किया जाएगा। इस वंदे भारत का संचालन दिल्ली से ग्वालियर, झांसी होते हुए खजुराहो तक किया जाएगा। इस ट्रेन के चलने से ताजनगरी का खजुराहो के साथ सीधे नाता हो जाएगा। बिल गेट्स ने पीएम मोदी को दी सौवें एपिसोड पर बधाई। दुनिया के सबसे अमीर लोगों में एक बिल गेट्स ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सौवें एपिसोड के लिए बधाई दी। बिल गेट्स ने ट्वीट कर लिखा, मन की बात ने स्वच्छता, स्वास्थ्य, महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण और सतत विकास लक्ष्यों से जुड़े अन्य मुद्दों पर समुदाय के नेतृत्व वाली कार्रवाई को उत्प्रेरित किया है। पीएम नरेंद्र मोदी को सौवें एपिसोड पर बधाई। साथ ही पीएम मोदी ने संबोधन में कहा, इस साल हम जहां आजादी के अमृतकाल में आगे बढ़ रहे हैं, वहीं जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भी कर रहे हैं। ये भी एक वजह है कि एजुकेशन के साथ साथ विविध वैश्विक संस्कृतियों को समृद्ध करने के लिए हमारा संकल्प और भी मजबूत हुआ है। लुधियाना गैस कांड में यूपी बिहार के लोगों ने गंवाई जान, तीन परिवारों के दस सदस्यों की मौत। पंजाब के लुधियाना के गियासपुरा में जहरीली गैस ने 11 लोगों की जान ले ली। चार लोगों को बेहोशी की हालत में अस्पताल में भर्ती कराया, जिनकी हालत अब ठीक बताई जा रही है। दो का सरकारी अस्पताल में इलाज चल रहा है और दो लोगों का निजी अस्पताल में इलाज कराया जा रहा है। जिन लोगों की गैस के कारण मौत हुई, उन लोगों के शरीर नीले पड़ गए। घटना रविवार को हुई। नाले से जहरीली गैस लीक होने की बात कही जा रही है। मरने वाले दस लोग तीन परिवारों के हैं। एक व्यक्ति की शिनाख्त नहीं हो सकी। पंजाब सरकार ने गियासीपुरा गैस लीक में जान गंवाने वालों के परिजनों को दो दो लाख रुपए और अन्य को पचास हजार रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा की है। सपा के बाद अब कांग्रेस में सेंधमारी, पूर्व मंत्री सहित बारह पार्षद प्रत्याशी भाजपा में शामिल। निकाय चुनाव के बीच भाजपा की सेंधमारी जारी है। सपा के बाद अब कांग्रेस में भाजपा ने सेंधमारी कर डाली। वोटिंग से पहले ही विपक्षी दलों के नेताओं का भाजपा में शामिल होना जारी है। रविवार को सपा सरकार में पूर्व मंत्री रही अरुणा कोरी के साथ ही सपा, कांग्रेस व रालोद के नेताओं ने भाजपा की सदस्यता ग्रहण की। लखनऊ नगर निगम से कांग्रेस के बारह पार्षद प्रत्याशी भी भाजपा में शामिल हुए।
पंजाब किंग्स ने टीम धोनी के जबड़े से छीनी जीत, आखिरी पांच ओवर में गजब का रोमांच। पंजाब की टीम की ये टूर्नामेंट में पांचवी जीत है और उनके खाते में अब दस अंक दर्ज हो गए हैं। चेन्नई के खाते में भी दस अंक हैं। महेंद्र सिंह धोनी की चेन्नई टीम चौथे और शिखर धवन की पंजाब टीम पांचवें नंबर पर है। ये पहला मौका है जब किसी टीम ने चेन्नई के मैदान पर 200 से ज्यादा रन के लक्ष्य का पीछा करते हुए जीत हासिल की। पंजाब की टीम ने आखिरी पांच ओवर्स में बहत्तर रन बनाकर मैच का रुख पलट दिया। 201 रन का पीछा कर रही पंजाब किंग्स टीम को आखिरी ओवर में नौ रन की जरूरत थी। आखिरी ओवर डाल रहे थे मथीशा पथिराना। आखिरी गेंद पर सिकंदर की राजा ने तीन रन बनाकर पंजाब को जीत दिलाई। यूपी में आई योगी आदित्यनाथ सरकार तो एक एक कर ढहता गया मुख्तार व अफजाल का अपराध का साम्राज्य। वर्ष 2017 में योगी आदित्यनाथ की सरकार बनने के बाद माफिया मुख्तार अंसारी और उसके करीबियों का साम्राज्य एक एक करके ढहता चला गया। पूरे प्रदेश में अब पांच सौ पिछहत्तर दशमलव नौ छह करोड़ की संपत्ति को प्रशासन ने जब्त व ध्वस्त किया। सिर्फ गाजीपुर में जनपद में अब तक करीब 200 करोड़ रुपए से अधिक की संपत्ति पर कार्रवाई की जा चुकी है। ये कार्रवाई अभी भी निरंतर जारी है। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।